Hi, welcome back to this channel. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कुछ ऐसी बातें जो अगर डिलीवरी से पहले पता होती हैं तो डिलीवरी के बाद का जो पीरियड होता है वो बहुत आसान हो जाता है। क्योंकि जैसे ही डिलीवरी होती है तो बहुत सारे चेंजेस होते हैं जो एक साथ आ जाते हैं और उनके साथ टैकल करना, क्योंकि उस टाइम पे हमारी बॉडी ऐसी होती है कि हम एग्जॉस्टेड होते हैं डिलीवरी को लेकर के, बेबी के साथ उन सब नई चीज़ों को समझना। तो अगर ये सब बातें अगर हमें पहले पता हों तो वो जो टाइम है बहुत आराम से और बहुत अच्छे से निकल जाता है। तो कुछ ऐसी बातें हम डिस्कस करेंगे। इस लिस्ट में सबसे पहले जो है ये कि जैसे डिलीवरी होती है ना, पहले ये होता है कि जैसे पेट का साइज़ पहले बड़ा होता है, तो जैसे डिलीवरी होती है ना, जो न्यू मदर होती हैं, जो फर्स्ट टाइम जिनका फर्स्ट बेबी होता है, तो यही एक्सपेक्ट करती हैं कि हाँ जैसे डिलीवरी होगी तो जो पेट है वो फिर से पहले जैसा अंदर हो जाएगा। लेकिन जैसे डिलीवरी होती है तो हम देखते हैं कि हमारा पेट तो उतना कि उतना ही है। तो ये धीरे धीरे टाइम के साथ अंदर होता है। और सेकेंड ये होता है कि bleeding bleeding अब ये होता है किसी को, जैसे हमने पहले कहीं सुना हो या हमें घर में किसी ने बता दिया हो कि पहले से ही जो सैनिटरी पैड्स वगैरह हैं ये सब लेके रख लो कि इतने दिन bleeding होती है। तो उसमें किसी को क्या होता है कि किसी को हो सकता है हफ्ता हो, दस दिन हो, पंद्रह दिन हो, या किसी किसी को होता है कि पूरे चालीस से पैंतालीस दिन यानी कि सवा महीने तक bleeding होती है। तो ये अगर हमें पहले पता होता है ना तो हम इसकी प्रिपरेशन पहले करके रखते हैं, अपना माइंडसेट हम वैसा ही रखते हैं, क्योंकि वो जो पीरियड होता है ना उस टाइम bleeding होना, जैसे पीरियड्स में होता है कि हम थोड़े परेशान हो जाते हैं, तो वैसे ही उस टाइम ये होता है कि अगर इतने दिन तक bleeding होती है तो वैसे ही हम उस चीज़ से परेशान हो जाते हैं, फेडअप हो जाते हैं। और उसके साथ साथ क्या होता है कि इतने दिन तक bleeding होती है तो रैशेज़ भी होने लगते हैं, इचिंग भी होने लगती है। इन सब के लिए अगर हम पहले से तैयार रहें, माइंड मेकअप करके रहें, तो वो चीज़ें हमें आसान हो जाते हैं उन चीज़ों के साथ टैकल करना। और थर्ड इसमें आता है कि ब्रेस्ट फीडिंग, क्योंकि उस टाइम पे जो न्यू मदर होती हैं, जब सेकंड टाइम सेकंड बेबी होता है तो होता है कि हमें इन सब चीज़ों का एक्सपीरियंस होता है। वैसे ये होता है कि हर बच्चा अलग होता है, हर बच्चे के साथ आपके एक्सपीरियंस अलग होते हैं, बट कुछ चीज़ें हमें पहले उस टाइम पता होती हैं सेकंड बेबी के टाइम पे, तो वो, वो थोड़ा ईजी हो जाता है। और फर्स्ट बेबी के साथ क्या होता है कि उस टाइम ब्रेस्ट फीडिंग हमारे लिए भी जैसे एक बच्चे का जन्म होता है तो उसी टाइम एक माँ का भी जन्म होता है, तो बच्चा जैसे जैसे चीज़ों को सीखता है तो हम भी उसके साथ ही बहुत सी चीज़ें सीखते हैं। तो ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पे क्या होता है कि अब बच्चा है सही से लैच नहीं कर रहा है, मिल्क प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, या हमें क्या होता है फर्स्ट बेबी के टाइम हमें ये भी नहीं पता होता कि बेबी को होल्ड कैसे करना है। तो ये सब चीज़ें उस टाइम पे थोड़ा हमें अच्छा तो लगता है, लेकिन जब बेबी लैच नहीं कर रहा है, मिल्क प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, तो वो एक अलग टेंशन होती है। लेकिन उस टाइम पे क्या होता है, अगर ये हमें पहले से ही पता हो तो हमारा माइंडसेट तो रहता ही है, और साथ में क्या होता है हम पहले से ही इसके लिए अपने डॉक्टर से बात करके रखते हैं। अगर हमें पहले से पता होता है तो हम उसकी तैयारी पहले से करके रखते हैं, और इन सब चीज़ों को हमें माइंडसेट होता है कि हाँ अब ये सब होगा, तो वो थोड़ी ईजी हो जाती है, वो फेज़ हमारा थोड़ा ईजी हो जाता है। उस टाइम पे जो फ्रस्ट्रेशन होता है, क्योंकि उस टाइम पे क्या होता है, एक तो बॉडी पेन होता है, हमारी मूवमेंट इतनी नहीं हो पा रही है, हम खुद दूसरे पे डिपेंड हो जाते हैं, और बेबी जो है वो हंड्रेड परसेंट हम पे डिपेंड होता है, और जो फैमिली का फोकस होता है वो पूरी तरह उस बेबी पे चला जाता है।
तो बेबी को हर दो घंटे में हमें फीड भी कराना है, उसके जो भी सब चीज़ें हैं ये सब एकदम ये होता है कि एकदम पूरी लाइफ ही चेंज हो जाती है। और नेक्स्ट इसमें होता है कि बैक पेन। delivery ke baad kya hota h कि हमें अगर हर दो घंटे में बेबी को फीड कराना है और क्या होता है कि हमारी बॉडी उस टाइम पे बहुत वीक हो जाती है और हर दो घंटे में बेबी को फीड करवाना है या जो भी उसके नैपीज चेंज करना है, तो उस टाइम क्या होता है कि हम थोड़ी थोड़ी देर के लिए हमें जब बैठना होता है तो हमारी बैक में पेन स्टार्ट हो जाता है, शोल्डर में पेन स्टार्ट हो जाता है। उस टाइम पे क्या होता है, किस पोजीशन में फीड करवाना है, बेबी लैच नहीं कर रहा है, जो भी चीज़ें हम उसमें ही लगे रहते हैं तो हमारा पोस्चर पर हमारा ध्यान नहीं जाता है। तो इस वजह से क्या होता है कि हमें बैक पेन, शोल्डर पेन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और ये बहुत सीवियर भी हो सकता है। क्योंकि मेरी फ़र्स्ट delivery के बाद मैंने ये सब कुछ एक्सपीरियंस किया है। उस टाइम बहुत पेन होता है शोल्डर में या बैक में अगर आप अपने पोस्चर पे ध्यान नहीं देते हो तो। ये हमें पहले से ही पता रहेगा तो हम अपने पोस्चर पे फर्स्ट डे से ही ध्यान में देते हैं कि हमें किस तरह बैठ के फीड कराना है। तो आप सीधे बैठ के फीड कराइए, टेक लेके फीड कराइए और आपको झुकना नहीं है। अगर आप बेबी को फीड करवा रहे हो तो आपको ऐसे झुक के फीड नहीं करवाना है, आपको सीधे बैठना है, अपनी लैप में पिलो रखना है और उसके ऊपर बेबी को लेटाना है। आजकल तो ये फीडिंग पिलोज़ भी आते हैं तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। तो आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक का ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और नीचे लाल बटन दबा के इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और नेक्स्ट इसमें होता है कि क्या होता है, जब ब्रेस्ट फीड करवाने के टाइम पे निपल्स में क्रैक लग जाते हैं। स्टार्टिंग में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, मैंने भी फेस की है। ये ऐसा नहीं है कि फ़र्स्ट delivery के टाइम पे ही होगा, सेकंड थर्ड जो भी होती है उस टाइम पे होता है, क्योंकि उस टाइम तक क्या होता है हमें तो एक्सपीरियंस हो जाता है लेकिन बच्चे को तो नहीं पता है, वो तो सीख रहा है लैच करना। तो कभी होता है कि निपल्स में क्रैक आ जाते हैं, तो वो जो फेस होता है बहुत डिफिकल्ट फेस होता है। वो निपल्स पे क्रैक आ जाते हैं या bleeding भी होने लगती है, स्वेलिंग भी हो जाती है, लेकिन फिर भी हमें बेबी को फीड करवाना होता है। तो उस टाइम पे जब निपल ऑलरेडी क्रैक होता है और हमें बेबी को फीड करवाना होता है तो वो बहुत आ, मतलब मेरा एक्सपीरियंस का होता है, बहुत डरावना एक्सपीरियंस होता है वो, क्योंकि पेन हो रहा है लेकिन बेबी को फीड करवाना है, कोई ऑप्शन नहीं है। अगर आप पंप भी करते हो तब भी उतना ही पेन होता है। लेकिन इसके लिए ये होता है कि कुछ होम रेमेडीज़ भी होती हैं, आपके डॉक्टर भी आपको कुछ ऑइंटमेंट दे सकते हैं लगाने के लिए, इससे बहुत जल्दी हील हो जाता है। तो ये सब हमें अगर पहले पता होगा तो हम पहले से तैयारी करके रखेंगे तो ये सिचुएशन बहुत जल्दी चली जाती है। नेक्स्ट की टांकों में दर्द, चाहे normal delivery हो चाहे सिजेरियन delivery हो। normal delivery में भी ये होता है कि जो टांके आते हैं उसमें ये होता है कि आपको उठने बैठने में पेन होता है, ये दो तीन हफ्तों तक भी रह सकता है। और सिजेरियन delivery के बाद भी होता है, जो पेन होता है टांकों में वो मतलब स्टार्टिंग के दिनों में कुछ ज़्यादा होता है, धीरे धीरे कम हो जाता है। लेकिन फिर भी हमारे मन में ये डर रहता है, अगर हमें ये सब चीज़ें पहले नहीं पता है कि पेन नहीं जा रहा, हफ्ता हो गया, दस दिन हो गए हैं, या स्वेलिंग हो गई है, या रेडनेस हो गई है, या हम अगर टांके लगे हुए हैं तो हम नहा सकते हैं, नहीं नहा सकते हैं। ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो स्टिचेस की वजह से हमारे दिमाग में जो एक डर बैठ जाता है उस टाइम पे। तो इन सब चीज़ों की तैयारियाँ पहले ही करके रखो कि टांकों में दर्द होना शुरू में कुछ दिन बहुत नॉर्मल है, धीरे धीरे कम हो जाता है। अपने डॉक्टर से बात करो कुछ भी डाउट है तो, क्योंकि हम सिर्फ अपने दिमाग में ये सब बातें लेकर के रखते हैं तो वो डर बढ़ता है, हमारी परेशानी बढ़ती है और उस टाइम हम खुद पे इतना ध्यान नहीं दे पाते हैं, हमारा पूरा, हमारी पूरी फैमिली का फोकस उस बेबी पे रहता है। तो ये सब चीज़ें उस टाइम पे बहुत परेशान करती हैं।
तो पहले से अपने डॉक्टर से भी बात करके रखिए। डिस्चार्ज के टाइम आप पहले से ये सब बातें अपने डॉक्टर से डिस्कस कर सकते हो कि स्टिचेस को मैंने कैसे केयर करनी है, कैसे क्लीनिंग करनी है, या ये जो पेन है कब तक रहता है। तो उस टाइम पे डॉक्टर आपकी सब हेल्प करते हैं, सब समझाते हैं। और नेक्स्ट इसमें होता है कि जब हम बेबी को फीड करवाते हैं ना स्टार्टिंग में, तो क्या होता है कि हमारे पेट में बहुत मतलब होता है कभी कभी पेट टाइट हो जाता है या पेट में दर्द होने लगता है, या जैसे होता है ना क्रैम्प्स होते हैं जो हमारे पीरियड्स के टाइम पे होते हैं, ये होने लगते हैं। क्योंकि उस टाइम पे क्या होता है कि यूट्रस अपनी पहले वाली शेप में वापस जाने लगता है, यूट्रस कॉन्ट्रैक्शन होते हैं, यूट्रस श्रिंक होता है, तो उस टाइम पे ये पेन होता है। और क्या होता है कि जब हम बेबी को फीड करवाते हैं तो ऐसे कुछ हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं हमारी बॉडी में कि ये पेन हमें थोड़ा ज़्यादा फील होता है। तो इस बात से हम डर जाते हैं कि यार जब भी मैं बेबी को फीड करवाती हूँ तभी मुझे पेट में दर्द क्यों होता है या ऐसे क्रैम्प्स क्यों होते हैं। तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। डिलीवरी के तुरंत बाद आप फील कर सकते हो कि आपको मतलब कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, गैस हो रहा है, पेट में दर्द हो रहा है। तो क्योंकि उस टाइम पे क्या होता है तो हार्मोनल चेंजेस बहुत ज़्यादा होते हैं और दूसरा हमारी डाइट भी कम्प्लीटली चेंज हो जाती है। तो इस वजह से कॉन्स्टिपेशन होना, गैस होना ये भी बिल्कुल नॉर्मल है। या हो सकता है कि आप जैसे खाना खाते हो, खाना खाने के बाद पेट में दर्द होने लगता है, तो ये भी पूरी तरह से नॉर्मल है। जो चीज़ें धीरे धीरे ट्रैक पे अपने आप आ जाती हैं। और कॉन्स्टिपेशन की वजह से क्या होता है कि कभी-कभी डिलीवरी के बाद फीजर भी हो जाता है, तो जो कुछ टाइम में अगर हम कुछ चेंजेस करते हैं या कुछ होम रेमेडीज़ करते हैं तो वो ठीक हो जाता है। इस पे आपको एक डिटेल वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगा। और अगर आपकी सिजेरियन डिलीवरी होती है या हुई है तो आपको सिजेरियन डिलीवरी से रिलेटेड बहुत से वीडियोस मेरे चैनल पे मिल जाएंगे, जैसे कि डिलीवरी के बाद घी खा सकते हैं कि नहीं, चावल खा सकते हैं नहीं, सीढ़ियाँ कब से चढ़ सकते हैं, घर का काम कब से कर सकते हैं, या टांकों का ख्याल कैसे रखना है, ऐसे बहुत से वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। तो ये सब चीज़ें अगर हमें पहले से पता होंगी, हम पहले से प्रिपेयर रहेंगे, तो उस टाइम पे ये होता है कि जो फालतू की जो टेंशन क्रिएट होती है वो नहीं होती है। क्योंकि वो एक पीरियड ऐसा होता है कि हम उस टाइम पे क्या होता है ना, फिजिकली तो हम वीक होते ही हैं उस टाइम पे, और इमोशनली भी हम बहुत वीक हो जाते हैं उस टाइम पे। और जैसे कि जो डिप्रेशन है वो बहुत कॉमन है डिलीवरी के बाद लेडीज़ में, तो उन सब चीज़ों से बचने के लिए अगर आप पहले से ये सब चीज़ें समझ के रखोगे तो वो जो पीरियड है आपका बहुत आसानी से निकल जाएगा, हंसते खेलते बच्चे के साथ वो निकल जाता है। क्योंकि उस टाइम पे ना ये छोटी छोटी चीज़ें हमें बहुत बड़ी लगती हैं, लेकिन बाद में जब हम सोचते हैं तो हमें लगता है कि हाँ ये तो बहुत ईजी था, क्योंकि तब तक होता है कि हमें समझ आ जाती है कि इसको डील कैसे करना है। सो होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल है। जितने भी पॉइंट्स हमने इसमें डिस्कस किए हैं, अगर आपको इसमें से कुछ डाउट है या कुछ और डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नीचे लाल बटन दबा के आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching.